दूस्तो आपने डोरे मॉन जैसे फेमस काटून तो देखे ही होंगे हो सकता है आज भी आप मेंसे कुछ लोग उस काटून के दिवाने भी हो और आपने तो देखा ही होगा कि काटून में सारी चीजे सुन्दर तरीके से दिखाई जाती है और कभी कभी तो आपका मन भी करता होगा कि जो चीजे काटून में दिखाई जाती है काश वो चीजे मैं रियल लाइफ में भी देख पाता आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसे घर दिखाएंगे जो की काटून की तरह रियल लाइफ में भी बनाये गया है इस घर को दा पाइनेपल हाउस भी कहते हैं जो की ऑस्टेलिया में बनाये गया है बस फर्क इतना है कि ये पानी में नहीं जमीन पर बनाये गया है ये खुबसूरत पाइनेपल बिल्डिंग 33 फिट लंबी है जिसे एक तरह से टूरिजम को प्रमोट करने के लिए बनाये गया है ये हाउस के वल आस्टेलिया में ही नहीं बलकि कई देशों में बनाये गया है दोस्तो इस घर को काटून में पानी के अंदर बना हुआ दिखाया गया है दोस्तो आपने दा अप हाउस मूवी तो देखी होगी इसमें काल नाम के एक बुज़ूर्ग अपनी वाइफ एली के लिए अपने सुन्दर से घर को होट एर बलून में बांध कर हवा में उड़ा देते हैं इस घर को साल 2011 में बनाये गया था इसे बिल्कुल काटून जैसा बनाने के लिए इसके हर हिस्से पर बहुत बारीकी से ध्यान दिया गया है अब ये घर यूटा में बनाये गया है जैसे घर के बाहर लेटर बॉक्स, दिवार पर लगी तस्वीरें, फ्लोर बोर्ड और यहां तक की लाइट स्विच भी सेम टू सेम काटून की तरह ही लगाई गया है हैरानी की बात यह है कि साल 2009 में यह मूवी रिलीज हो गज़ी और साल 2011 से 12 के बीच में इस घर को बना दिया गया था इस घर को डिजनी लैंड में बनाया गया है ये घर जितना अच्छा बाहर से देखने में लगता है उससे कई गुना या अंदर से देखने में अच्छा है दोस्तो इस घर में एक-एक समान उसी तरह रखा गया है जैसे कार्टून में दिखता है और इसी करण दूर-दूर से लोग इस घर को देखने आते हैं इस घर को साल 1997 में कैलिफोर्निया बेज, कॉफ मैन और बोर्ड होम बिल्डर दोरा बनाया गया है इस घर को सेम उसी तरह बनाया गया है जैसे काटून में दिखाया जाता है पेपसी और फॉक्स जैसी बड़ी कमपणियों ने मिलकर इस घर को एक कॉंपटिशन इवेंट के लिए बनाया था जिस घर का नाम था दसिंपसन हाउस गीववे जिसमें रैंडमली ये हाउस किसी भी लखी विनर को मिलेगा कॉंपटिशन की डेट 10 जुलाई 1997 को रखी गई थी इवेंट के नियमों के अनुसार जीतने वाले को ये घर मिलता या तो 75,000 डॉलर कैश मिलता लेकिन इसमें इंट्रेस्टिंग बात ये है कि जीतने वाले ने इस सुन्दर हाउस को छोड़ कर 75,000 डॉलर लेना पसंद किया परन्तु उस बेवकूफ को ये नहीं पता था कि इस घर की कीमत 1,20,000 डॉलर थी दोस्तो आपने डॉरेमॉन काटून तो देखा ही होगा इसे इंडिया में बहुत पसंद किया जाता है ज़्यादा तर बच्चे इस काटून के बहुत बड़े फैन है और इस काटून को किसी भी इंट्रोडक्शन की जरूरत नहीं है डोरे मॉन का ये house जैपैन में है जैपैन में लगबख सारे गर कुछ इसी प्रकार के बनाये जाते हैं जो कि सेम डोरे मॉन के house की तरह दिखता है और हाँ दोस्तो अगर आपको डोरे मॉन का special house देखना है तो आपको फूजिको फूजियो मुजियम में जाना पड़ेगा जहा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कॉमेंट और दोस्तों साथ शेयर करना ना भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रिस करना ना भूलिए ताकि हमारे निव वीडियो आपके पास पहूसती रहे तो फ्रेंस थ थैंक्यू फॉर अल